अंहें बंद करके किसी X-ray के बारे में सोचें आपने कुछ इस तरह की image सोची होगी शरीर के जिस किसी भी हिस्से के X-ray image के बारे में सोचा है वो image bones की image है X-rays bones को नहीं भेद पाते हैं, इसलिए ऐसा होता है X-rays की इस property को radio opacity कहते है आपके gastrointestinal tract यानी जटरांत्र पत्थ में पेट और आतों का भी X-ray मेंच लिया जा सकता है लेकिन इसके लिए आपको किसी तरह के X-ray को soft muscle और tissue को भेदने से रोकना होगा X-rays को रोकने के लिए आपको barium meal निगलना पड़ेगा ये white chalk के liquid जैसा दिखता है लेकिन वास्तव में ये barium sulfide का suspension है जो सफेद रंग का अगुलनशील ठोस होता है suspension insoluble solid और liquid का mixture होता है mixture के इन दोनों घटकों के एक अवस्था में ना होने के कारण suspension heterogeneous mixture होता है बालू पानी में नहीं घुलती इसलिए आप इसे बालू और पानी के mixture जैसा मान सकते है अगर कुछ देर के लिए हमें इस mixture को छोड़ दें तो बालू बर्तन की तली में बैट जाती है दवाईयों की बोतलों पे उसे हिला के इस्तिमाल करने के instructions लखे रहते हैं इन में भी suspension जैसी प्रक्रिया होती है दवाई में insoluble solids शीशी के तली पे बैट जाते हैं दवाई को इस्तिमाल करने से पहले हिलाने से solids एक समान रूप से पूरे liquid में फैल जाते हैं बेरियम मील के लिए भी यही किया जाना चाहिए बेरियम के अधिकतर compounds हानी कारक होते हैं हाला कि निगला गया बेरियम मील सुरक्षित ढंग से आपके शरीर में बिना एब्जॉर्ब हुए इस्तिमाल किया जा सकता है बेरियम मील किसी कीड़े के मिट्टी के अंदर रेंगनी जैसा है ठीक बेरियम मील की तरह कीड़ा मिट्टी द्वारा एब्जॉर्ब नहीं किया जाता जब कीड़ा मिट्टी के बाहर आता है तो उसे कोई नुकसान नहीं होता बेरियम सलफीट के अत्याधुनिक insoluble होने के कारण शरीर इसे एब्जॉर्ब नहीं करता अगर इसे आप कभी इस्तेमाल करेंगे तो आप पाएंगे कि इसका टेस्ट चौक जैसा होता है साथी ये अत्यधिक थिक और डेंस यानि गाढ़ा और घना होता है इसका टेस्ट बदलने के लिए कई बार इसमें अलग-अलग flavors मिलाई जाते हैं जब ये gastrointestinal tract से निकलता है तो इसकी डेंसिटी बून्स की डेंसिटी के बराबर हो जाती है डेंसिटी जादा होने के कारण X-rays इसे भेद नहीं पाती है जिससे image बन जाती है बेरियम सलफेट एक radio opaque compound है जिसे X-rays भेद नहीं पाती है ये शरीर के कुछ हिस्सों की visibility बढ़ाता है इसलिए medical की भाषा में इसे contrast agent कहते हैं इस case में इसका इस्तिमाल gastrointestinal tract की visibility बढ़ाने में किया गया है iodine based dye का भी इस्तिमाल contrast agent के रूप में किया जाता है angiogram यानि वाहिका चित्र के लिए इसे blood vessels में inject किया जाता है angiogram में शरीर के कुछ हिस्सों के blood vessels की image ली जाती है आए जल्दी से एक बार दोरा लें आपके gastrointestinal tract की image आपके barium meal निगलने के बाद ली जाती है barium meal, barium sulfate और water का suspension होता है इसके gastrointestinal tract में पहुँचने के बाद ये x-rays को दूसरी तरफ नहीं जाने देता barium sulfate के अतिधिक insoluble होने के कारण ये शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुँचाता